Vaishno Devi को सबसे पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक माना जाता है और प्रसिद्ध गुफा त्रिकुटा पर्वत पर mata vaishno devi mandir स्थित है। यह भारत के सबसे पुराने पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है और दुनिया भर से श्रद्धालु यहाँ आशीर्वाद लेने आते हैं। यहाँ देवी महाकाली, महासरस्वती और महालक्ष्मी के तीन रूपों में प्रकट होती है। माता रानी त्रिकुटा या वैष्णवी देवी जैसे विभिन्न नामों से जाना जाता है। मंदिर तक जाने के लिए तेरह किलोमीटर का रास्ता है, जहां से पूरे रास्ते मंत्रमुग्ध कर देने वाले दृश्य दिखाई देते हैं। यदि आप परिवार के साथ Vaishno devi yatra की योजना बना रहे हैं तो यहाँ एक गाइड है जो इस पवित्र गंतव्य पर जाने की योजना बनाने से पहले आपको उन सभी बातों का विवरण देना है जिन्हें आपको जानना आवश्यक है। Ways to do Vaishno Devi Yatra. Vaishno Devi वास्तव में हर साल माता वैष्णो देवी के एक करोड़ से अधिक उपासकों के द्वारा दौरा किया जाता है, जो माता रानी का आशीर्वाद लेने के लिए 12 किलोमीटर की चढ़ाई करने की योजना बनाते हैं। आइए आपको अलग-अलग विकल्पों पर एक नज़र डालते हैं जिन्हें आप परिवार के साथ अपनी Vaishno devi yatra पर कटरा से अर्धकुमारी और फिर अर्धकुमारी से भवन तक पहुंचने के लिए चुन सकते हैं। पहला ऑप्शन है ट्रैकिंग। परिवार के साथ वैष्णो देवी की यात्रा की योजना अच्छी तरह से बनाई जानी चाहिए, जबकि कटरा से भवन तक पहुंचने के लिए ट्रैकिंग को अपने मोड के रूप में चुना जाता है, जो लगभग तेरह किलोमीटर है। कटरा से अर्धकुमारी के लिए दो मार्ग है, प्रत्येक दूरी में भिन्न है और अर्धकुमारी से भवन तक दो मार्ग है। भैरवनाथ मंदिर वैष्णो देवी मंदिर से कुछ और किलोमीटर ऊपर है। आप या मन, आप या तो मंदिर तक ट्रैक कर सकते हैं या मार्ग में कई टट्टू और पालकी उपलब्ध है। दूसरा मार्ग है हेलीकॉप्टर राइड। सभी बच्चे, वयस्क और बुजुर्ग एक हेलीकॉप्टर की सवारी समग्र अनुभव में मस्ती और उत्साह की चिंगारी जोड़ देगी। पर्यटकों को कम से कम दो महीने पहले हेलीकॉप्टर की सवारी के लिए बुकिंग करनी होगी। हेलीकॉप्टर की सवारी में लगभग आठ मिनट लगते हैं और एक बार में पाँच से छह यात्री बैठ सकते हैं। उधमपुर रोड पर स्थित कटरा का हेलीपैड कटरा बस स्टेशन से दो किलोमीटर की दूरी पर है। सांझी छत पॉइंट पहुंचने के बाद वैष्णो देवी भवन पहुंचने में लगभग आधा घंटा लगता है। आप अपनी सुविधा के अनुसार टट्टू, कूली, पालकी सेवाएं चुन सकते हैं या मंदिर तक पैदल जाना पसंद कर सकते हैं। हेलीकॉप्टर की सवारी के लिए कटरा से सांझी छत तक का एक तरफ का किराया लगभग रुपए एक व्यक्ति के लिए अठारह सौ और दोनों पक्षों के लिए यह रुपए खर्च होंगे छत्तीस सौ प्रति व्यक्ति। पोनीज एंड पालकी। कुछ भक्तों के लिए वैष्णो देवी भवन तक पहुंचने के लिए बारह से तेरह किलोमीटर तक पैदल चलना एक कठिन काम हो सकता है।
इसलिए कई तीर्थयात्री टट्टू और पालकी के सहित विभिन्न सेवाओं का लाभ उठाना पसंद करते हैं। नगर पालिका समिति यात्रियों की सुविधा के लिए सभी खच्चरों, कुलियों और पालकी सेवाओं का प्रबंधन करती है। Temples to visit on Vaishno Devi Yatra. Mata Vaishno Devi temple हिंदुओं के बीच सबसे महत्वपूर्ण मंदिरों और धार्मिक स्थलों में से एक माना जाता है माता वैष्णो देवी मंदिर। mata vaishno devi को समर्पित है। मंदिर को 108 शक्तिपीठों में से एक माना जाता है जो दुर्गा को समर्पित है, जिन्हें वैष्णो देवी के रूप में पूजा जाता है। अर्धकुमारी टेम्पल। अर्धकुमारी को 6 किलोमीटर की दूरी पर स्थित वैष्णो देवी के मुख्य भवन के आधे रास्ते के रूप में जाना जाता है। अर्धकुमारी शब्द का अर्थ है शाश्वत कुमारी और इसे पवित्र गुफा के रास्ते में सबसे आवश्यक मंदिरों में से एक माना जाता है। भैरवनाथ टेम्पल। माता वैष्णो देवी मंदिर से सिर्फ दो किलोमीटर दूर स्थित भैरवनाथ मंदिर बाबा बाबा भैरवनाथ का समर्पित है। ऐसा माना जाता है कि भैरव को वैष्णो देवी ने मार डाला था क्योंकि वो उन पर हमला करने ही वाली थी और फिर उन्होंने काली का रूप धारण कर लिया और उनका सिर काट दिया। हालांकि उन्होंने अपने पापों के लिए पश्चाताप किया और देवी ने उन्हें क्षमा कर दिया और निर्दिष्ट किया कि वैष्णो देवी की तीर्थ यात्रा भैरवनाथ के आशीर्वाद के बिना अधूरी होगी। चरण पादुका। चरण पादुका 3380 फीट की ऊंचाई पर स्थित है और बाणगंगा से लगभग डेढ़ किलोमीटर दूर है। एक शिलाखंड पर अंकित चरण पादुका एक धार्मिक स्थल है जहां देवी के पवित्र चरणों की छाप मानी जाती है। आगंतुक माता के पदचिन्हों के प्रति अपनी श्रद्धा अर्पित करते हैं जो एक शिलापटल पर उकेरे गए हैं और फिर यात्रा के लिए आगे बढ़ते हैं। Best places to stay in Katra. पर्यटन पर्यटक वैष्णो देवी की यात्रा की योजना बनाते समय केवल कटरा में उपलब्ध संपत्ति की खोज करेंगे। हालांकि आप कटरा में अपने ठहरने की योजना बना सकते हैं। नीचे दिए गए होटल कटरा में स्थित है जो अपने मेहमानों के लिए आरामदायक रहने की पेशकश करने वाली सर्वोत्तम इन क्लास सुविधाओं के लिए प्रसिद्ध है। आइए परिवार के साथ वैष्णो देवी यात्रा पर जाने वाले जाने वालों के लिए कटरा में होटल की हमारी क्यूरेटेड सूची पर नज़र डालते हैं। कटरा में आप वैष्णो देवी के how to reach Vaishno Devi. परिवार के साथ वैष्णो देवी यात्रा सड़क, ट्रेन या हवाई जहाज से की जा सकती है। Shri Mata Vaishno Devi Katra railway station Vaishno Devi मंदिर के पवित्र मंदिरों में से 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित निकटतम टर्मिनल है। जम्मू तवी, अमृतसर, नई दिल्ली और भारत के अन्य प्रमुख शहरों से कटरा के लिए अक्सर बसें चलती है। कटरा भी पहुंचा जा सकता है जो जम्मू से लगभग 50 किलोमीटर दूर है। यह यात्रा के लिए आधार शिविर के रूप में कार्य करता है। जम्मू सभी प्रमुख शहरों से हवाई मार्ग से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। दूसरा तरीका जम्मू के लिए ट्रेन लेना है। कई दैनिक और साप्ताहिक ट्रेनों हैं जो प्रमुख शहरों से जम्मू तक चलती है और कुछ ट्रेनें हैं जिन्हें कटरा तक बढ़ाया गया है।
Best time to go in Vaishno Devi Yatra. Vaishno Devi के में साल भर भीड़ रहती है, लेकिन मार्च से जुलाई के महीनों के दौरान पर्यटकों द्वारा इसका दौरा किया जाता है, क्योंकि मौसम सुखद और भक्तों के लिए आरामदायक होता है। अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस है, जो इस दर्शन के लिए उपयुक्त बनता है और यह एक वजह से कई यात्री इन महीनों के दौरान परिवार के साथ अपनी Vaishno devi yatra की योजना बनाना पसंद करते हैं। आमतौर पर अगस्त और सितंबर के बीच बारिश होती है। इस मौसम की स्थिति थोड़ी चरम हो सकती है, लेकिन इसके बावजूद कई भक्त इस समय के आसपास यात्रा करना पसंद करते हैं। नवंबर से फरवरी सर्दियों के महीने में होते हैं और कई यात्री इन महीनों के दौरान यात्रा करना पसंद नहीं करते, क्योंकि मौसम की स्थिति कठोर होती है और यह समय आसपास की ट्रैकिंग करना मुश्किल हो जाता है। अगर आप वैष्णो देवी आ रहे हैं तो मैंने वैष्णो देवी व्लॉग्स बनाए हैं, जो कि आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, तो ज़रूर वो व्लॉग देखिए, उसमें आपको बहुत सारी डिटेल और मेरा रियल लाइफ एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैष्णो देवी भक्तों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए। जय माता दी।